हाई गैज मैं हूँ अस्वानी मोडिया और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल अस्वानी मोडिया ओमनी पूटेंट तो आज मैं आपके जरुरत का ही समान लेखे आ चुका हूँ और इसका मैं अन्बोक्सिंग भी करूँगा और सब कुछ इसके बारे मैं बताने वल आउं तो मैं पहले बता रता हूं कि जैसा कि हम सभी लोग इस समय मोबाइल को अधिकानस्तर यूज करते हैं यार इस्तिमाल करते हैं और इस्तिमाल करते वक्त हमें एक परजानी आती है जो होती है charging की क्योंकि हम charger को हर जगह ले नहीं जा सकते तो इसी का solution निकलते हुए हमें पावर भैंक रखना पड़ता है तो हम आज आपको पावर भैंक दिखाने वाले हैं और पावर भैंक कैसा हम ले किस तौईके माता है उसके कुछ गुणताwen को बताते है आपसे तो इसके की हमारे ज हैं फिलिप्स का पावर भैंक हमने आउनलाई मar्याय है जो की यहां उसके डिलेवरी मिल चुकी है मैं इसको उन्वॉक्सिंग करूंगा और आपको यहां दिखा देता हूं कि हमारा फिलिप्स का पावर बैंक है कैसा है तो इसमें हमें चार्जिंग की सुविरा अच्छी मिल लई है और 2.1 का हमें maximum output मिल ला है इसी तरह के से सब इसका system दिया हुआ है और मैं आपको यहां दिखा देता हूं कि हमें जो है की USB port दो पीस USB port मिल ला है जो की एक पीस जो हमारा है वन एंपियर यानी camera iPod साधे मुवाइल के लिए है और 2.1 एंपियर का भी हमें यहां socket मिल ला है उस भी socket जो की smart मुवाइल के लिए है टैप के लिए है और बड़ी अन unboxing करता हूं और वह इसको यहां से निकालने वाला हूं और देखता हूं किसमें कैसा हमारा power bank है यह देखिए हमें power bank के साथ यह जो है कि हमें फिलिप्स का जो है की data cable भी मिल ला है power bank के साथ और power bank कैसा है तो हम इसे बाहर करते हैं और power bank भी बहुत ही पतला और खुबसूरत सा mobile के वजन के बराबर और mobile के size में भी है और बहुत अच्छा power bank है आप देख सकते हैं कि यह फिलिप्स का branded power bank है और इसमें आप देख सकते हैं इसमें दो port है एक जो है की एक port जो है की यहां आप देख सकते हैं यह वाला port जो है यह ब्लेक वाला 2.1 एंप carrier का है और इसमें एक खासियत और दी गई है यहां आप देख सकते हैं कि यहां जो है हमें डी टाइप का जो है की charging cable दिया गया है जैसे कि यह देख सकते हैं आप दोनों charger की सायता से इसको बहुत ही आसानी से charge कर सकते हैं और यहां हमें operate करने के लिए यहां power bank का main button दिया गया है अगर हम इसको एक बार दबाएंगे तो यहां हमारा power bank active हो जाएगा तो यह power bank अभी जो है की यहां four dots है जो कि यह three dots जल लें तो इतना percent में charging इसका है और जो है की यह धीरे-धीर कम होता जाता है और कम हो आने पर यह एकदम अपना capacity कम करता है यह three dots अभी चार्ज है तो यह charging की अवस्था को बताता है और इसको हम जब double bar click करेंगे तो यह हमारे power bank को बंद कर देगा तो यहां से हमारा power bank बंद हो चुका है और इसकी looking भी काफी अच्छी है और पतला सा अच्छा सा खुबसूरत स जह की फिलिप्स का power bank है तो अगर आप भी power bank को लेना चाहते हैं तो अनेको प्रकार की website जो है की online उपलब्ध है वहां आप जाके ले सकते हैं अनेको प्रकार का shop, Amazon, Flipkart, अनेको प्रकार के आपको जो है की apps भी मिल ले हैं उसके साथ साथ आप जो है की local market में भी खरीच सकत हैं तो यहां power bank अच्छा है और इसको अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसमें आपको कम दिक्तते उठानी पड़ेगी और अच्छा response भी दे रहा है तो अगर आप हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो like, share, subscribe करना ना भूलें अभी तक आप नहीं हमाई चैनल अस्वनी म और आपनी पोटेंट को subscribe नहीं किया तो subscribe करें वीडियो को end तक देखने के लिए धन्यवाद